फसके तोस्तों मैं रंजन को श्वाहढ। आप सभी को रंजन को श्वाहढ। YouTube चैनलसींग्द के तरफार के। आज आप सभी को मैं दिखाने वाला हूँ वेगन्स में जो रेल का वेगन होता है consolidated know उसमें single pipe system single pipe system में क्या होता है कि एक ही pipe होता है जिसमें कोब हम लोग बीपी पाइप बोलते हैं तो वेगन में बीपी वाला सिंगल वाला जो ओल्ड था उसका सिस्टम आज मैं समझाने वाला हूं इसमें जो ग्रीन कलर का जो पाइप देख रहे होंगे आप 1,2,3 जिसमें लिखा हुआ है फाइफ यह सब पॉइंट वो ग्रीन कलर का पाइप बीपी पाइप पहलाता है वो सिंगल पाइप एक ही पाइप से इसमें सारा चीज होता है तो मैं इसके बारे में अभी डिटेल एक्स्प्लेइन करता हूँ इसमें जो नंबर वन पर है नंबर वन दिख रहा होगा आपको उसको होस पाइप बोला जाता है और तू पर जो है वोसको सी वो सी कट और आंगेल की यह जो ठीग नंबर है यह कि पूरा इसको जाता है और यहां पर जो आप बड़ा सा एक टैंक देह रहे होंगे यह कैंक आप फिलेड हो ड़ा एकप बड़ा सा इस टैं़ को решил कर देंक रहे हैं यह हम इसको बड़ा यह वाला टैंक दोड़ेक रहें होंगे इसको जो बोलते हैं डिस्ट्रिग्यूटर वाल गाल ठीनिक और ऊपर वाला यह वाला टैंक इसको बोलते हैं तो इसका में सब्सक्राइब करता हूं सबसे पहले हैं इंजन को जब लोग अटेज करते हैं इंजन से किसी वैगन को तो यह जो 1 नमबर है वहां से हम लोग ब्लेग पावर जो प्रेसर होता है उसको छोड़ते हैं जब छोड़ते हैं यानि उस सिस्टम को वो करते हैं Karma जब करते हैं तो से होते हुए यहाँ पर जाएक और और यहां पड़ाय चार्जिंग में होते रहाय चार्जिंग का इसमेंस है कि आपको फिल कर रहा है ईसने पुरह की तो यह कुई ड्याइंक है आपको टैंक दिख रहा है वहां पर वह सरहा कर Hey अब अपलिकेशन दूसरा है कि इसमें आपलिकेशन अप्लिकेशन मतलब हम लोग ब्रेक को अपलाइ करना और उसको इसको जब आहींचे प्रेसर ने होते हैं तो ब्रेक अप्लाइ अंधा और ब्रेक अप्लाइ काईसे होगा तो जब इसमें प्रेशर को कम करेंगे तो बीपी हटेगा और जो बीपी खतम हो जाएगा तो यहां जो सिलिंडर है वहां से इस्टिब्ूटर भॉल्ब से होते हुए फिर से यह ब्रेक स्देंडर में चला जाएगा जो कि साथ नंवर पर दिख रहा है और ब्रेक स्देंडर में जाएगा अब टेक्ते हो isब तो अबेक ब्रेक आपलाइड होलाका अब है लस्ट चुछ नंबर में लिकाएगा wallet तो पूरा प्रेसर निकल जाता है कि यह है रिलीज ठीक है तो उमीद करता हूं कि आप सभी को यह सिंगल वाइप वर्किंग सिस्टम वाइगन वाला समझ में आ गया होगा अच्छा लगे तो आप वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को सिस्क्राइब आवसे करें और साथ में अपने सभी दोस्तों के साथ सेयर करें ताकि आपको सिंगल पाइप वर्किंग सिस्टम वाइगन में समझ में आए तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को पूरा वीडियो देखने के लिए लाश्क में मैं इसको थोड़ा सा ओन करके दिखाता हूं कैसे ये वर्किंग करता है चार्जिंग वाला ठीक है ये देखिए अभी चार्जिंग हो रहा है ठीक है इसी तरह से ये जो टैंक है और अब ब्रेक अपलाई करेंगे तो पिश्टन यहां से इधर आजाएगा ठीक है मैं दिखाता हूं वह ही यह मैं अभी ब्रेक अपलाई कर दिया हूं और ब्रेक अपलिकेशन के के केस में देखे सिलींडर से निकल करके पिश्टन के पास यह डीवी से होते हुए इहाँ ब्रेक सिलिंडर में गया और पिश्टन बाहर आ गया जिससे हमारा ब्रेक अपलाई हो जाता है चलिए बहुत वह धन्यवाद आप सभी को उमीद करता हूं कि यह बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा सिंगल पाइप वर्किंग सिच्टम